हालो स्टुदेंट्स हाव यू अल आई होप यू अला डूइंग वेल आई प्राची चौधरी असेस्टेंट प्रोफेसर इस्टी कॉलेज अफ कॉमर्स टेकिंग यू लेक्चर ऑफ मेनेजीरियल एकॉनोमिक्स तो लास्ट लेक्चर में हमने डिसकस किया था वाट इस में इसकों का मतलब होता है क्या वह सारी एरिया जहां हम यूज कर सकते हैं तो जैसे कि हम लोगों ने लास्ट वीडियो मेंठा था कि मैनेजीरियल एकॉनोमिक्स बेसी कामोमिक्स थासे हम टेकटी कर ओढ़ी हैं उन्हें अपने बिजनेस में अप्लाई करते हैं ताकि सब्सक्राइब ने पोगा सोंच आपको कर इस तो इसमें दो चीज़ें नियुके-किbe दिनने मेकरोघ्रोम हैं या परहेंगे सल्ष के नोग स्क्राइब कहले लुब एकर एकौनोमिक्सथ पर दो Calling a और इसमें जो चीज़े दी गई हैं वो है तो सबसे पहले आती है तो दिवान का क्या मतलब होता है कि कितनी कितना मेरे पास ओडर है कितना समान कस्टमर चाहते हैं क्योंकि मैं मैं मार्केट में बेच सकते हैं तो एक तरीके से देखा सब्ह haut के डिमांड और में स्कोck की करणों तो इसमें डिमांड एन इनलाइसस नहीं उन सब की मदद से लेवल ओ दिमांड देखेंगे मैंमेल एकोनामिक कि मदद से जो मेरा मैनलेजर होगा फोर्कास्टिंग कर पाएगा कितनी डिमांड आने वाली है कि उसके चलिए तो फोर्कास्टिंग कर पाएगा कि दिमांड आने वाली है और उसके बाद उसके बेसिस पर ही अपने आपको प्रिपैर करके चलेगा तो इस वह बाउट ट्यूरी और डिमांड ट्यूरी की नॉलेज हमारे लिए हल्फुल है इंद चॉइस ऑफ कॉमेडिटी इस वह सब्सक्राइब आते हैं कि युद्यूरी को आप ट्यूरी और प्रेसेटिंगा में इनपूर्ट रिलेटेटिड है ऐसे ही इनपूर्ट ये बताती है कि किन कंडिशन पे जो कॉस्ट है वह इंक्रीज हो रही है या डिक्रीज हो रही है कैसे जो टोटल आउटपुट है वह और जब सभी फैक्टर लगातार इंक्रीज होते हैं तो कैसे जो आउट्पुट है वो भी मैक्सिमाइज हो जाता है और कैसे हम डिटर्माइन कर सकते हैं आउट्पुट के ऑप्टिमम साइज को तो प्रडेक्शन थियोरी हेल्प करती है इंडिटर्माइन दर साइज ओफ फ़र्म साइज अटोटल आउट्पुट अद अमाउंट ऑफ कैबिटल लेबर टू वी एमप्लॉइड इसमें हमें देखना हो है कि प्रडेक्शन के लिए क्या बेटर है है ना इसमें कौन सा प्राइस थियोरी भी कह सकते हो और प्राइस त्योरी में यह थेयरी आफ एक्स्चेंज में हम लोग अलग-अलग मार्केशन में प्राइस कैलकुलेट करते हैं तो मैनेज़ी रेकानोमिक्स हम यहां कैसे यूज कर सकते हैं कि लाइग हम की प्राइस पॉलिशी डिटर्माइ नहीं है किस टाइप के प्राइस त्योरी ट्रिटर्माइनगों अप्डिमांस आईज ऑफ फंड नेक्स साकते हैं हमारा च्ईएयोरी ऑफ प्रॉफिट प्राफिट बहुत ज्यादा इस सेंचल होता है और इसको प्रॉफिट को आप प्रॉफिट मैनेजमेंट और प्रॉफ के लिए तो प्रॉफिट में बहुत सारे फैक्टर्स डिपैंड करते हैं लाइक मेरे प्रॉडिक की दिमांड क्या है प्रॉडिक का प्राइस क्या है यह प्राइस क्या रखूं अपने कंपेटर से कैसे कमपीट करूं क्योंकि उसके इसाब से तो अगेन मैंनेचीरियल एकॉन इसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है न हम लोगों को हेल्प करते हैं इन सारी कैलकुलेशन में ताकि हम लोग ऐसा प्राइस रखें कि जिससे हमें मैक्सिमम प्रॉफिट मिलें बट प्रॉफिट अन करना सभी बिजनेस वर्म का अब्जेक्टिव है यह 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 कह सकते हैं कि यह कॉमन अब्जेक्टिव होता है बट मेकिंगा सटिस्वेक्टरी प्रॉफिट इस नौट ऑल्वेस गैरंटीड बिकॉस अफॉर्म हास तो केरी आउट इस एक्टिविटीज अंडर कंडिशन अंस अंसर्टैनिटी विद रिगार्ट तू डिमांड अनमेग्रमेंनेग्मेंड फफिट को इन ग्लेटिंग फउर रिटन ऑन केपटल एंड प्रॉफिट और मेंगाया इंयुर फॉर्फिचर प्लैनिंग रही और दियोड आव कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो है सभी इन्वेस्टमेंट ची तरफ जो हमारी एंपरे स स्कार्स जैसे कहते हैं कि this is a very scarce and expensive element है ना तो जो यह capital है वो भी हमारा एक दुल्लब या ऐसा कह सकते के महंगा का रख्या है है ना expensive factor है और capital business की नीव है तो इसका जो सबसे important ask है managers का वो allocation करना और management करना है और firm को success level तक ले जाना है capital से रिलेटिर जो issues है वो है choices of investment project assessing the efficiency of capital allocation of capital और इसलिए capital theory की knowledge contribute करती है a great deal in investment decision making choice of projects maintaining capital bursting है ना इसे एक्टर अब यह थे हमारे माइक्रो एक्वानोमिक एप्लाइट टौपरेशनल इशूज क्लियर तो अब हम आते हैं macro economics applied to business environment और environmental issues और managerial economics although micro economics है बट कई जगा क्या होता है यह macro economics भी की भी बात करता है और जैसे कि political environment है ना जिसके इंदर business firms काम करती है social environment अलग अलग factors के बारे में भी करता है ना लाइक हमारा economic system कैसा है country का taxation policy क्या है इसमें बहुत से factors हैं जो which constitute economic environment of a country है ना और उसमें यह points हैं कुछ जो include करते हैं जैसे कि type of economic system of the country trends in labor and capital markets general trends in prediction employment income prices saving and investment etc the degree of expenses the degree of openness of the economy and the influence of MNCs on the domestic markets तो यह था हमारा इस micro economics macro economics apply to business environment इसको आप environmental issues भी सकते हैं ना यानि कि जो managerial economics है वो हमारी micro economics है बट कई बार क्या होता है macro economics की तरह भी वर्क करती है क्योंकि हम जो political environmental social environment है हमारी business firm उसके अंदर ही होती है वहीं पर काम करती है तो इसी के साथ हम अपना लेक्षर क्लोज करते हैं नेक्स लेक्षर में मिलेंगे फिर से जब तक आप वीडियो देखिए जो भी वीडियो लेक्षर आपको रिसीव होते हैं प्लीज आप सब देखिए इस्टूडिंट्स और स्टे होम स्टे सेव बी हैपी बी हल्दी घर से बाहर नहीं निकलें बहुत जरूरी हो तो ही निकलें अदर्वाइस घर में ही रहें सेफ्टी इस मस्ट तो अपने आपको सुरक्षित रखें थांक्यू